नमस्कार दोस्तों, अगर आप कर रहे हैं हिमाचल प्रदेश सेट की तैयारी यानी कि स्टेट एलिजिबिलिटी टेस्ट की तैयारी, तो ये नोटिफिकेशन आप सभी के लिए है और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है। हम देखते हैं इसके बारे में। अगर हम यहाँ पे बात करें कि नोटिफिकेशन कब जारी की, की गई है, तो यहाँ पे देख सकते हैं पाँच तीन दो हजार चौबीस को जो है आप इस नोटिफिकेशन को देख सकते हैं। अभी आप जो है हिमाचल प्रदेश की पब्लिक सर्विस कमीशन की जो ऑफिशियल वेबसाइट है, अगर आप उसे ओपन करेंगे तो वहां पे आपको ये प्रेस नोट जो है या प्रेस नोटिस जो है ये आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे क्या बोला गया है, इन्होंने कहा है कि जो आपको Himachal Pradesh public service commission के द्वारा जो आपको एक नोटिफिकेशन आई थी जो बीस एक दो हजार चौबीस को जो है आपको जारी की गई थी, जो नोटिस आपको जारी किया गया था जो टेंटेटिव डेट का था, किस चीज का टेंटेटिव शेड्यूल बताया गया था आपको कि हिमाचल प्रदेश में state eligibility test, short form में कहे तो सेट जो आपका होने वाला था दो हज़ार तेईस वाला जो आपने फिल किया था, उसके लिए जो आपको तारीख बताई गई थी सेवनटीन मार्च 2024 जारी की गई थी। आप देख सकते हैं अगर 20 जनवरी का आप नोटिस पढ़ेंगे ये वाला नोटिफिकेशन तो आप देखेंगे आपको बताया गया था कि आपका जो सेट का एग्जाम है वो 17 मार्च को जो है होने वाला है। लेकिन इन्होंने क्या कहा कि हम इसे क्या करते हैं, हम इसे करते हैं इसको थोड़ा सा जो है पोस्टपोन कर देते हैं। अब कब तक पोस्टपोन करते हैं ये तो हमें तभी पता लगेगा। इन्होंने बता रखा है कि अगली जब नोटिफाई आपको किया जाएगा या आपको जो है नोटिफिकेशन दी जाएगी, जल्दी ही जो है आपको इस टेस्ट के रिगार्डिंग जो है अगली नोटिफिकेशन जारी की जाएगी कि इस टेस्ट को कब कंडक्ट किया जाएगा। तो ये बिल्कुल ऑफिशियल जो है आप, आपके लिए जो है नोटिफिकेशन से आप देख सकते हैं यहाँ पे। और साथ में जो है मैंने इसे बिल्कुल चेक किया है, Himachal Pradesh public service commission की वेबसाइट पे जो है फर्स्ट नोटिफिकेशन आपको यही देखने को मिल रही है। लेकिन अगर आपको नहीं पता था कि आपका पेपर जो है पोस्टपोन हो चुका है तो आप जो है मेरे द्वारा आप तक जो है ये बात पहुंच गई होगी और उम्मीद करती हूँ कि आप Study Service के साथ जुड़े होंगे और डेली अपनी लाइव क्लासेस लगवा रहे होंगे। Study Service के द्वारा जो है ऑनलाइन कोचिंग प्रोवाइड करवाई जाती है, आप हमारा Study Service चैनल को विजिट कर सकते हैं। दूसरा, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए ताकि सारी की सारी आपको जो भी लेटेस्ट नोटिफिकेशंस रहेंगी वो आप तक पहुंच जाए। अब आपका दूसरे, दूसरा जो है आपके मन में ये क्वेश्चन बन रहा होगा कि कहीं ना कहीं हमारा जो टेंटेटिव डेट, डेट जो है हमें ट्वेंटी एट्थ मार्च भी बताई गई है, किस चीज की, आपको पीजीटी की भी बताई गई है, तो आपके मन में ये भी हो रहा होगा। तो देखो अभी इसके बारे में भी प्रॉपरली नहीं बोल सकते कि ये पेपर हो जाएगा, क्योंकि अगर सेवनटीन वाला जो है किसी कारणवश जो है अगर ये पोस्टपोन किया गया है तो हो सकता है अगले वाले भी आपको थोड़ा पोस्टपोन के आपकी संभावना बन सकती है। तो चलिए देखते हैं आने वाले टाइम में जो है इसकी भी कोई ना कोई नोटिफिकेशंस आपको देखने को मिल ही जाएगी। जैसा भी रहेगा आप तक जरूर पहुंचाऊँगी। Thank you so much. इसी तरह से जो है Study Service के साथ आप जुड़े रहिए और अपनी जो भी नोटिफिकेशंस हैं उनको प्राप्त करिए, साथ में अपनी तैयारी को लगातार कंटिन्यू जो है बनाए रखिए। डेली जो है शाम को नौ बजे जो है नाइन पी एम जो है आप हिमाचल प्रदेश की मेरे साथ जो है इसी में जो है क्लास को अटेंड कर सकते हैं। Thank you so much.